जय हिंद बच्चों, आई होप सारे के सारे मस्त होंगे, मलाई होंगे, मक्खन होंगे। स्वागत करता हूं आप सभी का physics wallah defence wallah पे। बच्चों, सभी बच्चे एनडीए की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि हम लोग टॉपर बनने वाले हैं, एनडीए क्लियर भी कर पा रहे हैं, और कुछ बच्चे सोच रहे होंगे शायद हम एनडीए क्लियर ना कर पाए। लेकिन एनडीए बिल्कुल अनिश्चितताओं का खेल है। कई बार आप एनडीए में जो सोच के जाते हैं वैसा आपके साथ नहीं होता है, कई बार जैसा आप नहीं सोच के जाते हैं वैसा हो जाता है। एनडीए, यूपीएससी इसी चीज का गेम है। तो आप एक बात को ध्यान में रखिए, अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं, अगर आप कुछ बच्चे जो वीक हैं, जो सिर्फ ये चाहते हैं कि पास हो जाए, तो ये सेशन उन्हीं के लिए है। जो बच्चे सिर्फ समझना चाह रहे हैं कि एनडीए है क्या, ये सेशन उन्हीं के लिए है। ये बेसिकली आपको बताएगा कि आपको अगर रैंक मारनी है, कितनी तगड़ी रैंक लानी है, वो सब आपको इस सेशन के अंदर पता लग जाएगा। लेकिन किसी भी चीज को टॉप करने के लिए, पास करने के लिए पहले उसके बारे में जानना जरूरी है कि भाई साहब एक्चुअल में वो कैसे काम करता है, क्या हम उस कैटेगरी को क्रॉस कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे, क्या हम मैथ्स में बहुत तगड़े हैं लेकिन जीएटी हमारा वीक है। तो ये सारी चीजें कि मैथ्स अगर आपकी वीक है, अगर आपकी स्ट्रांग है, तो किन चीजों पे ध्यान दें और किन चीजों को इग्नोर करें, ये सारी बातें मैं आपको आज के इस, इस सेशन में बताने वाला हूं। एक बात याद रखिएगा, जब भी कोई मैच होता है ना, तो उसके अंदर सारी बॉलों को फ्रंट फुट पे आके मारा नहीं जाता है। कुछ बॉल्स को हमें झुककर नीचे भी बैठना पड़ता है और बॉलों को लीव भी करना पड़ता है। तो ये सेशन आपको यही बताएगा कि किन बातों को आपको इग्नोर करके चलना है और किन बातों पर आपको चौका या छक्का लगाना है। तो चलिए जानते हैं एनडीए के सेशन के बारे में। सबसे पहले तो एक चीज समझिए, मैथ्स का पेपर 300 मार्क्स का है, 120 क्वेश्चन है। जीएटी का पेपर 600 मार्क्स का है, हर क्वेश्चन 4 नंबर का है और 150 क्वेश्चन है। लेकिन हम क्वेश्चन डिस्कशन करने नहीं आए हैं आपके साथ कि भाई साहब सिलेबस में क्या है, क्या वगैरह वगैरह। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि उसकी कट ऑफ कितनी होती है, मेरिट कट ऑफ। ये आपकी सेक्शनल क्वालिफाइंग कट ऑफ है, मतलब कि आप ये कह सकते हैं ये वो कट ऑफ है जो सेक्शनल डिवाइड करी हुई है। जैसे कि एनडीए 2019 के अंदर 25% बहुत ही कम है, मतलब 25% जो बच्चा ले आया होगा मैथ्स के अंदर वो मैथ्स को पास कर गया होगा, अगर जीएटी में भी मिला के उसके नंबर एग्रीगेट में भी हुए हैं। देखिए एनडीए में दो कैटेगरी की कट ऑफ होती है, एक ये रही और एक ये वाली है। तो दोनों के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। जैसे कि इस कट ऑफ में जो सेक्शनल कट ऑफ है इसके अंदर मिनिमम नंबर आपके इतने होने चाहिए, और दूसरी जो प्रीवियस ईयर की जो मेरिट कट ऑफ है, मतलब कि टोटल एग्रीगेट आपके इतने होने चाहिए। तो ये दोनों चीजें मैं आपके सामने लेकर आया हूं। देखिए लगभग 25% जा रही थी 2017, 18 और 19 के अंदर दोनों पेपर में। 2016 एनडीए सेकंड को थोड़ा सा मुश्किल माना गया था, तो यहां पर कट ऑफ जो है सेक्शनल कट ऑफ वो 20% गई थी। यानी कि अगर कुछ बच्चों ने कम क्वेश्चन भी ठीक करे होंगे तो उनका भी पेपर क्लियर हो गया होगा इनके कंपैरिजन में। तो अप्रोक्सीमेटली हम ये समझ लेते हैं कि अगर हम हायर साइड लेके चलें विच इज 35 परसेंट, कि हम 35 टू 40 परसेंट अगर हम किसी भी सेक्शन में अपना अच्छा कर रहे हैं तो हम पहला पड़ाव जो कि हमारा सेक्शनल कट ऑफ है इसको पार कर जाएंगे। अगर 35 परसेंट टू 40 परसेंट, यानी कि अगर मैथ्स में आप 120 क्वेश्चन देख रहे हो तो 48 क्वेश्चन, 48 क्वेश्चन होता है 40 परसेंट पार्ट। तो अगर आप 48 क्वेश्चंस को ठीक कर देते हो और बाकी क्वेश्चन को आप लीव भी कर देते हो, छोड़ भी देते हो, करके भी नहीं आते हो 120 में से, तो गारंटी है कि आप सेक्शनल कट ऑफ तो पास कर ही जाओगे। लेकिन सेक्शनल कट ऑफ पास करने से कुछ नहीं होता, उसके बाद टोटल मार्क्स भी देखे जाएंगे मैथ्स और जीएटी के मिला के। तो पहले हम टोटल कट ऑफ के बारे में जानते हैं। जैसे कि ये टोटल कट ऑफ है, ये रिटन एग्जाम 900 नंबर की है और ये आफ्टर मेरिट है फाइनल एग्जाम की। बच्चों इसको बताने से पहले मैं आपको एक रियलिटी बताऊं, आज तक मेरिट जो है 40 परसेंट से ऊपर की नहीं गई। मतलब जिस बच्चे ने 40 परसेंट या उससे ज्यादा स्कोर किया है, किसमें, रिटर्न और एसएसबी में मिला के, वो बच्चे ने एनडीए निकाल दिया है। यानी कि यूपीएससी कहता है हमें एवरेज स्टूडेंट चाहिए। अगर आप टॉपर हो ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हो जाओ, आप यहां पे भी आओ कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप एवरेज भी हो तब भी आप चलोगे, तब भी आप हमारे साथ चलोगे, तब भी आप हमारे साथ आर्मी, एयरफोर्स या नेवी को सेलेक्ट करोगे। ये यूपीएससी का क्राइटेरिया, ये एनडीए का क्राइटेरिया। अब थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। जैसे रिटन एग्जाम की हम बात करते हैं, बेसिकली रिटन के अंदर 355 नंबर ये सिर्फ मैथ्स के नहीं है, ये मैथ्स और जीएटी के मिला के हैं, यानी कि 39.4 परसेंट बनते हैं रिटन एग्जाम की जो आपकी कट ऑफ गई थी, मेरिट कट ऑफ। एनडीए 2019 346 38.4 परसेंट, 342 38 परसेंट, ये लगभग आप देख सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया था 2016 का पेपर माना गया था, थोड़ा सा मुश्किल आया था। सेकंड में जो सेक्शनल कट ऑफ थी वो 20 परसेंट रही थी, तो यहां पर मेरिट भी गिर गई थी, 25.4 परसेंट रही थी। मतलब जिन बच्चों के 25.4 परसेंट मार्क्स आए होंगे टोटल मिला के, रिटर्न और एसएसबी में मिला के, सॉरी रिटर्न के मैथ्स और जीएटी के मिला के, वो बच्चे ने इस पेपर को क्लियर कर दिया होगा, रिटर्न का पेपर क्लियर हो गया होगा। अभी एसएसबी की बात नहीं कर रहा, ठीक है, ये तो क्लियर की बात कर रहा हूं, अभी मैं टॉपर की बात भी करूंगा। मतलब आपको लीस्ट कितना लाना है पहले ये चीज समझ लो। तो लीस्ट आप इतना तो लाए लाए, मतलब 40 परसेंट तक तो अपने आप को रखें। मैंने यहां पे भी आपको यही बात बोली थी, एटलीस्ट 40 परसेंट अगर आप लेकर आ रहे हो मैथ्स में और 40 परसेंट ही जीएटी में, तो आप ये भी पार्ट पार कर जाओगे और ये भी पार्ट पार कर जाओगे, रिटर्न तक का पार्ट आपका पार हो गया। एसएसबी की अभी हमने बात नहीं करी है, एसएसबी पे आएंगे एक मिनट बाद। तो आप पहले समझो कि एक्चुअल में हमें स्टेप बाय स्टेप चलना है। पहले देखिए, रैंक अपने लिए सोचना बहुत अच्छी चीज है, एक टारगेट सेट करना बहुत अच्छी चीज है, लेकिन शुरुआत हमेशा जीरो से की जाती है। कहने का मतलब है कि पहले अपने आप को इतना प्रिपेयर कर लो कि हम लोग मैथ्स में भी और जीएटी दोनों के अंदर तगड़ा कर सकें।
कि भाई साहब 40 परसेंट तो मेरे उधर भी आ जाएँगे मैथ्स में और 40 परसेंट मेरे जीएटी में भी आ जाएँगे। अब मैं अपने स्ट्रॉन्ग पोर्शन को कवर करना शुरू करूँगा। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो मैथ्स के अंदर ही डूब जाते हैं, वो भूल ही जाते हैं जीएटी भी कोई सेशन है और मैथ्स के अंदर 120 में से 110 क्वेश्चन सही करके आ रहे हैं, लेकिन फिर भी एनडीए क्लियर नहीं हुआ क्योंकि जीएटी में बेचारे फेल हो गए। जीएटी में उनकी सेक्शनल कट ऑफ़ ही पास नहीं हुई, जीएटी में 25 परसेंट ही नंबर नहीं आए, 35 परसेंट ही नंबर नहीं आए, 40 परसेंट नंबर नहीं आए। तो ये दोनों का बैलेंस लेके चलना जरूरी है। यहाँ पर एनडीए ये नहीं कह रहा कि आपकी मैथ्स तगड़ी होगी तो हम आपको एनडीए मिलेंगे। मैथ्स का एक वेटेज अच्छा है, मैथ्स एक एडवांटेज अच्छा है, ये दोनों तीनों बातें हैं। तो पहले ना समझो पेपर क्या है। अब अगर मैं बात करूँ एसएसबी की, फाइनल एग्जाम 1800 में से 726, 40 percent, this is the highest highest side. 40 percent से नीचे देखो हर बार टोटल मिला के कट ऑफ, मतलब अगर आप 40 परसेंट ले आते हो टोटल में, टोटल में मतलब रिटर्न प्लस एसएसबी, मान लो रिटर्न में आपके 60 परसेंट आ गए और एसएसबी में आपके थोड़े से कम आ गए, 33 परसेंट, चौंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट आ गए, ओवरऑल मिला के आपके अबव 40 परसेंट हो रहे हैं, आप क्लियर हो भाई, एनडीए क्लियर हो गया, आ जाओ, बुला लिया आपको, कॉल लेटर आ गया। तो this is the way, this is the तरीका। अब 40 परसेंट होता कितना है यार, 360 नंबर रिटर्न में 900 में से, और सेक्शनल अपनी बना के चलनी चलनी है हमने, ये तो है ही, ये दोनों क्राइटेरिया को हमें लेके चलना है। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, अगर आप यूपीएससी एनडीए का एग्जाम दे रहे हैं तो मैथ्स उसके अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जो कि आपको बहुत अच्छे तरीके से उसकी तैयारी करनी है। सबसे पहले मैं बात करूँगा उन बच्चों के लिए जो वीक है या एवरेज है, वो सिर्फ और सिर्फ पहले इन पोर्शन पर ध्यान दे जो उनको गारंटी है मैथ्स में पास करा देगा। फिर मैं आऊँगा जो बच्चे टॉपर है उनके ऊपर। देखो टॉपर की जो कट ऑफ गई है लगभग 60 टू 65 परसेंट जाती है रैंक वन की। जो बच्चा 60 से पैंसठ परसेंट ले आता है वो रैंक होल्डर बन जाता है एनडीए में, 60 से पैंसठ परसेंट। यानी कि डूबना नहीं है किसी भी सब्जेक्ट में, बैलेंस बनाना है हर सब्जेक्ट में, लेकिन मैथ्स से एडवांटेज उठाना है, वो हमारा एडवांटेज है। जैसे रोडीज में होता है ना एडवांटेज, इम्यूनिटी, वही है गेम यहाँ पे भी। अब समझते हैं जरा कैसे काम करना है, क्या पढ़ना है। देखो हम लोगों को ये ऐसे चैप्टर हैं जिन्हें आप आराम से हंस के खेल के नब्बे, नब्बे दिन के अंदर अंदर प्रिपेयर कर सकते हो, आराम से कर सकते हो। ये ऐसे चैप्टर्स हैं अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो। और ये वो चैप्टर भी हैं जो आपको ट्वेल्थ और इलेवेंथ में आप पढ़ के भी आए हो। देखिए 120 क्वेश्चन में से अगर मैं नाना करते 150 मिनट मेरे पास पड़े हैं और मैं 60 क्वेश्चन भी ठीक कर देता हूं तो आपके पास एवरेज क्या आ रही है पर क्वेश्चन की, ये देख लो, दो से सवा दो मिनट, ढाई मिनट। मतलब अगर दो से ढाई मिनट में आप एक सवाल को कर रहे हो तो आप आराम से एनडीए का पेपर निकाल सकते हो। यानी यहाँ पे टाइम का इतना बड़ा इशू नहीं होने वाला।
सारी की सारी गेम आएगी पढ़ाई के ऊपर। एनडीए का सिलेबस बहुत वास्ट है। हम लोग क्या करते हैं, पूरा पढ़ने के चक्कर में रहते हैं। मैं तो कह ही रहा हूं पढ़ो, लेकिन पहले पहला स्टेप क्लियर करो कि 40% रिटर्न में आ रहे हैं, मैथ्स में भी आ रहे हैं, 40% जीएटी में भी आ रहे हैं। अब हम तैयारी शुरू करेंगे अपने उन सब्जेक्ट की जो हमारे स्ट्रांग है, उनमें ज्यादा स्कोर करेंगे ताकि हमारे चांसेस और ज्यादा बढ़ जाएं। ऐसा नहीं है कि 40 लाओगे तभी चांसेस ज्यादा है, नहीं नहीं, जितना ज्यादा लाओगे उतने चांसेस ज्यादा ही होंगे ना। अब देखो मैथ्स के अंदर आप मेन जो फोकस करिए वो फोकस करिए प्रोबेबिलिटी में। प्रोबेबिलिटी अकेला ऐसा चैप्टर है जिसे मैं बोलूंगा आप एनसीईआरटी का प्रोबेबिलिटी और एक ITF inverse trigonometric function, NCERT का एक एक क्वेश्चन विद एग्जांपल कर जाओ। इस साल की जो एनसीईआरटी आई है 2023-24 की, वो वाली नहीं, पुरानी वाली, क्योंकि उसके अंदर रिड्यूस सिलेबस आया इस बार, इस बार वाली में एक एक एग्जांपल एंड एक एक क्वेश्चन। एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है एनसीईआरटी में जो कभी ना कभी एनडीए के पेपर में ना आया हो। वैल्यू चेंज हो जाती है, 2000 की जगह 3000 कर देगा, बट पेपर में जरूर आया हुआ क्वेश्चन। और इसके अंदर आपके 8 से 10 क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। प्रोबेबिलिटी आपको टेंथ की भी पढ़नी है, इलेवेंथ की भी और ट्वेल्थ की भी। टेंथ की प्रोबेबिलिटी में जैसे मैं आप, आपको हल्का सा बता देता हूं, जैसे आता है एक क्वेश्चन लीप ईयर में 2 संडे वाला, नॉन लीप ईयर में संडे वाला क्वेश्चन कि कितने संडे आ जाएंगे, 53 संडे वगैरह। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछे गए हैं 10वीं वाली प्रोबेबिलिटी से। तो आप इग्नोर कोई नहीं कर सकते, ये बात दिमाग में डाल के चलो, ठीक है। Point number 2, straight line. Straight line आप एनसीईआरटी पूरा अपना कंसेप्ट पहले तगड़ा कर लो। जब कंसेप्ट तगड़ा हो जाए तो आप स्ट्रेट लाइन के क्वेश्चंस के लिए पीवाईक्यू यूज कर सकते हो, पीडब्ल्यू का मॉड्यूल यूज कर सकते हो। वो दोनों चीजों को यूज करके आप आराम से स्ट्रेट लाइन को अपना मजबूत कर सकते हो। ये ऐसा चैप्टर है जो कंप्लीटली फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है, मतलब अगर आपके फॉर्मूले तगड़े हैं, आपके कॉन्सेप्ट तगड़े हैं, तो स्ट्रेट लाइन में ज्यादा चूं चपड़ नहीं करेगा, ज्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ेगा, क्वेश्चन को पकड़ा, सॉल्व किया, आंसर आ गया, इतना इजी होता है। तीसरे नंबर पे स्टैटिस्टिक्स। ये ऐसा चैप्टर है आधे से ज्यादा टीचर बोलते हैं भाई इसको छोड़ दो। मैं अकेला शायद टीचर ऐसा हूं मैथ्स का जो बोलता है इस पे ज्यादा ध्यान दो, क्योंकि मैं अपने पेड बैचेस में जब हमारा स्टैटिस्टिक्स होता है तो उसके अंदर हम एक क्वेश्चन के 6 पार्ट करते हैं। कोरिलेशन रिग्रेशन एक टॉपिक है, उसके अंदर 6 पार्ट कराऊंगा मैं एक क्वेश्चन के, उसमें से एक क्वेश्चन 100% आना है आपके पेपर में, ठीक है। तो इसको पढ़ना बहुत जरूरी है। और सबसे अच्छी बात यह इसमें ज्यादा कंटेंट नहीं है, 3 या 4 लेक्चर के अंदर स्टैटिस्टिक्स खत्म हो जाता है। उसके बाद आप उठाओ स्टैटिस्टिक्स को, आप कहोगे अरे भाई मस्त मजे आ गए, कोई भी क्वेश्चन ले आओ पीवाईक्यू हम कर देंगे, कोई भी क्वेश्चन ले आओ आगे का हम कर देंगे, कोई भी किताब का क्वेश्चन ले आओ हम कर देंगे। एक्चुअल में स्टैटिस्टिक्स ऐसा है, ये वो वाला स्टैटिक्स स्टैट्स नहीं है जो इलेवेंथ वाला आप समझ रहे हो, mean deviation about median, data दिया हुआ है निकालते जाओ, लंबा लंबा पांच पंद्रह पंद्रह मिनट में सवाल होंगे, वो नहीं है भाई। उससे मिलता जुलता है बट अलग है, मिलता जुलता है लेकिन अलग थोड़ा है, लेकिन आसान भी है जिसमें आप पूरे नंबर ले सकते हो। अगले चैप्टर की बात करें ट्रिग्नोमेट्री, भाई साहब तख्ता पलट टॉपिक है। जैसे आप एक बात माने ना कि किसी भी जैसे पार्टी का, अगर हम पॉलिटिक्स पे जाएं, किसी भी पार्टी का एक नेता हो जाए जो कि जो कि तख्ता पलट सकता है, ये वही एनडीए का तख्ता पलट चैप्टर है। 20-20 क्वेश्चन तक भी आते हैं, लगभग एवरेज मान के चलिए 12 से 15 क्वेश्चन हर साल देखे गए हैं। ट्रिग्नोमेट्री ऐसे सवाल आते हैं 12 से 15 में, पांच सवाल आपको ऐसे मिलेंगे जो आपके चुटकी मार के हो रहे होंगे। पांच सवाल ऐसे मिलेंगे जिसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा आपका पुराना पड़ा हुआ होना चाहिए, और तीन चार सवाल अच्छे टफ सवाल होंगे। ये वही बॉल है कि अगर खेलने जाओगे तो आउट हो सकते हो, तो इनको लीव भी कर दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन टॉपिक पूरा पढ़ो। जैसे तीन बॉलें आपने छोड़ दी, लेकिन अगर 12 में से तीन बॉलें छोड़ रहे हो, नौ बॉलें हिट कर रहे हो, यानी 120 में से 90 क्वेश्चन की एवरेज आ गई कि आपने बढ़िया खेला। और 90 बॉलें अगर हिट करोगे, सिंगल के साथ कुछ डबल भी लोगे, कुछ चौके छक्के मारोगे, तो 120 से ज्यादा रन बनेंगे, यानी कि अच्छा खासा स्कोर बनेगा। मेरा पॉइंट समझो क्या है, पूरा पढ़ना पूरा है, छोड़ना कुछ नहीं है, लेकिन कुछ क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे आएंगे कि अगर आपको लगे कि ये खराब बॉल है, खेलने गया तो एज लग सकती है, और वही ये करवाता है आपसे। और एज लगने का मतलब है नेगेटिव मार्किंग, और नेगेटिव मार्किंग का मतलब आपको पता है क्या होता है, इससे बढ़िया उसको लीव कर दो। तो दो तीन सवाल जो पेपर में आएंगे, ऐसा हो सकता है कि आपको मुश्किल लगे, उन्हें छोड़ के चलना, कोई दिक्कत नहीं। टॉपिक नहीं, टॉपिक सारे पढ़ने हैं, लेकिन आपको नहीं पता कौन से टॉपिक से मुश्किल आ जाएगा, ये बात याद रखिए, लेकिन इसको अच्छे से पढ़िए। मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट, ये बहुत सारे बच्चों का बहुत फेवरेट चैप्टर होता है, था, आ, क्या नाम है, ट्वेल्थ के अंदर बहुत पूछा जाता है और ट्वेल्थ वाला ही पेपर में आता है, लेकिन इन काफी चीजें एड ऑन होती है, छोटे छोटे क्वेश्चन एड ऑन होते हैं, जैसे ए एडजॉइंट ए डिटर्मिनेंट किसके बराबर होगा, ए डिटर्मिनेंट की power n minus one, n is the order of matrix, इस तरीके के जो फॉर्मूले हैं वो वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं। इनवर्स में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इनवर्स में मैंने बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक कराई है इस पे, अपने एक बैच के अंदर इनवर्स निकालने की बहुत अच्छी शॉर्ट ट्रिक बताई है, क्योंकि इनवर्स निकालने का मेथड 12-13 मिनट का मेथड है, हम उसको कैसे एक मिनट में सॉल्व कर लें कोई दिक्कत नहीं, इस तरीके से आपको सॉल्व करना सिखाया हुआ है, ठीक है। वेक्टर थ्री डी, ये चैप्टर कई बच्चों का बहुत स्ट्रांग होता है, कई बच्चों का बहुत वीक होता है, लेकिन जब आप एनडीए के लेवल पे बात करते हो तो अच्छा खासा आप इसके अंदर पढ़ के निकाल सकते हो। इनको एनसीईआरटी से नहीं करना है। अगर वेक्टर थ्री डी आप पूरा PYQ plus concept and formula कर जाओ, एक सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आपको बाहर से मिल जाए। वैल्यू मैथ्स है, तीन की जगह पांच हो सकता है, लेकिन उससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। वेक्टर थ्री डी में ये हाल है। तो बेसिकली क्वेश्चन देखिए, इधर से आठ से दस, इधर छह से आठ, छह से आठ, बारह से पंद्रह, आठ से दस, दस से बारह। अगर आप ये एक दो तीन चार पांच छह, ये छह सेट ऑफ टॉपिक भी कर जाते हो तो 50 से तिरसठ क्वेश्चन आपके कवर हो रहे हैं सीधे सीधे, जिनमें से आसान चैप्टर तो मैंने अभी गिने भी नहीं है। लॉगरिथम हो गया, बाइनरी हो गया, सेट थ्योरी हो गया, पीएनसी हो गया, तो गिने भी नहीं कि इनका आप कुछ करके आ रहे हो, मैं तो कह रहा हूं छोड़ के आ रहे हो। और जो बच्चे वीक रहते हैं वो कहते हैं सर कैलकुलस कैसे करें, बेटा कैलकुलस ये रही पूरी, इनमें है ही नहीं कैलकुलस।
तो वीक बच्चे पहले इसको टारगेट करें और जो स्ट्रांग बच्चे हैं वो भी पहले इसको टारगेट करें ताकि अपने आप को कंफर्म पास की सिचुएशन में लाए, उसके बाद आगे बढ़े। अगर आप ऐसा नहीं करोगे, आप सारा कुछ पढ़ने के चक्कर में रहोगे। अगर मान लो इनमें से एक दो चैप्टर आपके छूट भी गए एंड में, आपका कंफर्म पास वाला टॉपिक हो गया पहले, अब आप रैंक लाना चाहते हो लेकिन एक दो टॉपिक आपके छूट गए, कोई बात नहीं, क्या होगा, दो चार क्वेश्चन छूट जाएंगे, वो छूट रहे दो, नंबर पूरे आएंगे, नंबर पूरे आएंगे मतलब रैंक पूरी आएगी। तो ये सारा गेम डिपेंड करता है हम कितना समझते हैं कि हमें किस चीज को कब करना है। देखो, हर बॉल हमेशा चौके छक्के लगाने वाली नहीं होती है और हर बॉल ऐसी भी नहीं होती है कि हर सिचुएशन भी ऐसी नहीं होती कि हर बॉल को हिट किया जाए, चाहे वो हिट करने वाली हो। क्यों? क्योंकि हमें देखना पड़ता है विकेटें कितनी बची है हमारे नीचे। अगर हम चौथे नंबर पे खेलने आ रहे हैं, कौन सा ओवर है, सारी सिचुएशन को देख के चलना पड़ता है। यानी कि आपके लिए सिचुएशन क्या है? आपके लिए सिचुएशन ये है कि आपने कितने चैप्टर इंग्लिश में पढ़ रखे हैं, कितने टॉपिक आपने हिस्ट्री में पढ़ रखे हैं, कितने टॉपिक आपने किसी और चीज में पढ़ रखे हैं, वो सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर वो सब आपने नहीं कर रखा तो इन पे ध्यान मत देना, पहले ध्यान देना इन पे। ये जैसे ही कवर हो जाए, उधर का इंपॉर्टेंट पोर्शन कवर करके फिर आगे बढ़ना। समझ में आ रही है मेरी बात? फिर कहना कि अब मैं इन पे तीर मारूंगा, अब मैं अपने शॉट्स अच्छे करूंगा, अपने सारे चैप्टर अच्छे करूंगा, तब मैं ऐसे पढ़ूंगा। This is the way of study NDA. और अगर आप ऐसे पढ़ते हो, आपको यकीन ना आए, आप करके देख लो। प्रोबेबिलिटी एक चैप्टर पढ़ो, सिर्फ सिर्फ एक चैप्टर, और खुद का टेस्ट लो। कैसे टेस्ट लोगे? एक चैप्टर पढ़ो, आपने प्रोबेबिलिटी पूरा पढ़ लिया, मैंने आपको एनसीईआरटी बोला, तीनों किताबें, किसी भी साल का पेपर उठा लो, आपका मन कर रहा है 2022 का पेपर उठाने का, 2022 में दो बार पेपर हुए थे, मान लो दोनों बार में मिला के 15 से 20 क्वेश्चन आए हुए प्रोबेबिलिटी के। अगर आपने 80 टू 85% क्वेश्चन सॉल्व कर दिए, इसका मतलब आप हर चैप्टर के 80 से 85% क्वेश्चन कर दोगे। आपके लिए तो नया ही है पेपर भी, 24 भी आपके लिए नया ही होगा, 23 भी आपके लिए नया ही होगा, आपने तो पहले पढ़ा ही नहीं ना, मैंने तो बोला एनसीईआरटी अच्छे से प्रिपेयर करो, ठीक है। और फिर इनको करके देखो, अगर आपसे 80-85% क्वेश्चन हो रहे हैं, यानी कि 120 में से अगर आप सारा पढ़ के जाओगे तो 80-85% काम होगा। ये बात अपने दिमाग में डाल लो। समझ आ रही है ना मेरी बात? अब कुछ बच्चे ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते हैं, ट्रिग्नोमेट्री में सारा पीवाईक्यू कर जाओ, अच्छे से पढ़ जाओ, इसमें सारा पीवाईक्यू पढ़ जाओ। अब सारा पीवाईक्यू का मतलब है 2011 से 2019 तक का आपने पूरा पढ़ लिया, अच्छे से तैयारी कर ली तगड़ी। अब ना 20 का पढ़ो, ना 21 का पढ़ो, ना 22 का पढ़ो, ना 23 का पढ़ो। सर 20 में एक बार एक बार पेपर हुआ है कोविड की वजह से, इनमें दो दो बार पेपर हुए, यानी सात पेपर आपने नहीं पढ़े चैप्टर वाइज। वेक्टर थ्री में ये तो आपने पढ़ लिए। इनका लोग खुद से टेस्ट।
और टेस्ट में देखो कि कितने क्वेश्चन में से कितने सही करे, कितने गलत करे, कितने लीव करें, कितने नंबर मेरे बन रहे हैं। आपको अपने आप पता लग जाएगा आप स्टैंड कहां करते हो। आपको किसी और की जरूरत ही क्या है, आपको सिर्फ अपने आप को सही गाइड, गाइडेंस की जरूरत है, पढ़ने की जरूरत है। मेरा पॉइंट ये है, बस बस पढ़ने के लिए आप लोग जो यूज कर रहे हो उसका ध्यान रखो कि कैसे कर रहे हो। हर चैप्टर में आप ऐसा कर सकते हो, क्योंकि आपके लिए ये सारे नए होंगे और 24 भी नया होगा। अगर आप ये कर पा रहे हो तो ऑब्वियसली 24 भी तो कर पाओगे ना। 24 में कुछ हवा थोड़ी आ जाएगा, वही तो चीज आएगी, वही तो कट ऑफ है, वही तो क्वेश्चन की वैल्यू तो चेंज होगी। आपके लिए तो ये भी नए थे। इस तरीके से पढ़ो, मैं आपको गारंटी देता हूं आप अच्छा निकाल दोगे पेपर को, चाहे रैंक मारने जा रहे हो, चाहे आराम से वीक हो। वीक बच्चे इस पे ध्यान दे, रैंक वाले बच्चे पहले इसको ध्यान दे, फिर इनको पढ़े, ये बात याद रखिए, ठीक है ना। पहले इसको ध्यान देके जीएटी का पोर्शन कवर करके फिर इस पे ध्यान दें, तब ऐसे करें। ये तरीका है सही पढ़ने का। आई होप आपको समझ आया होगा कि कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है और क्या करना है। तो आज के इस सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। बाकी कुछ आपको लगे कि, अ, और कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मैं जितना हो सकेगा रिप्लाई करूंगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद बच्चों।